टीवी इंडस्ट्री के पॉपुलर एक्टर्स दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहते हैं। वो अपनी लाइफ से जुड़ी हर छोटी से बड़ी अपडेट सोशल मीडिया पर शेयर करते रहते हैं। इन दिनों कपल रमजान मना रहा है और हर दिन रोजे के बाद इफ्तार की झलकियां अपने व्लॉग्स में शेयर करता रहता है। हाल ही में एक्टर के घर पर डायरेक्टर और कोरियोग्राफर Farah Khan पहुंची। उन्होंने एक्टर्स और उनके फैमिली वालों के साथ इफ्तारी भी की। इसके बाद वो दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम के बेटे Ruhaan के साथ टाइम स्पेंड करती हुई नजर आई। इसी दौरान उन्होंने Ruhaan को एक स्पेशल गिफ्ट भी दिया है। झलक दिखला जा 11 में शोएब इब्राहिम की मुलाकात Farah Khan से हुई थी। फराह और एक्टर के बीच खास बॉन्ड और रिलेशन भी शो के दौरान देखने को मिला। रमजान के महीने में जब Farah Khan Shoaib के घर इफ्तारी के लिए पहुंची, तब उन्होंने उनके लाडले बेटे Ruhaan को एक स्पेशल और काफी कॉस्टली गिफ्ट भी दिया, जिसकी झलक शोएब और दीपिका ने अपने व्लॉग्स में भी दिखाई है। फराह के आने की वजह से दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम ने अपने घर पर खास इंतजाम किए थे। Farah Khan को दावत देते हुए दीपिका ने काफी सारी चीजें भी बनाई थी। फराह पहुंचकर पूरी फैमिली के साथ बड़े प्यार से मिली और साथ में वो टाइम भी स्पेंड करती हुई नजर आई और इफ्तारी भी की। इसी बीच वो काफी महंगा गोल्ड ब्रेसलेट भी दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम के बेटे Ruhaan को देती हुई दिखाई दी। वेल, यहाँ पर Farah Khan ने Ruhaan को देखते ही कहा कि वो उनके बेटे के लिए ब्रेसलेट लाई है। फराह को डर सता रहा था कि कहीं वो ब्रेसलेट छोटा ना हो। इसके बाद कपल ने उनके सामने ही Ruhaan के हाथ में ब्रेसलेट पहनाया और वो उसे बिल्कुल फिट भी आया। गिफ्ट में सोने का ब्रेसलेट था और इसी वजह से वो काफी कॉस्टली भी है। वेल, आपका दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम के इस लेटेस्ट ब्लॉग पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।